सभी को नमस्कार। आज बात करेंगे जीएम लोकोमोटिव में गाड़ी संचालन के दौरान ओट इंजन आने पर आपको क्या कार्यवाही करना है, या फिर रेडिएटर फैन नहीं चल रहा है तो आपको क्या कार्यवाही करना है। तो देखिए, सबसे पहले जब भी लोको का आप चार्ज लेते हैं, रेडिएटर फैन का कार्य करना सुनिश्चित करें, रेडिएटर फैन का फिजिकली चलना सुनिश्चित करें। जो जीएम लोको है उसमें जो पानी का सामान्य तापमान है वर्किंग के दौरान वो कितना मिलेगा आपको, 79 से 85 डिग्री सेंटीग्रेड। इसी टेम्परेचर पर आपके जो रेडिएटर फैन है, दोनों फैन स्लो और फास्ट स्पीड पर टेम्परेचर के अनुसार जो माइक्रो प्रोसेसर एम दो हज़ार या सीमेंस या मैदा का, वो इनको कॉन्टेक्टर को पिकअप करा के और इसी तापमान के अनुसार रेडिएटर फैन को चलाता रहता है। अब यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे कि यदि आप गाड़ी चला रहे हैं और आपके पास मैदा का लोको है, मैदा के लोको में पानी का तापमान 96 डिग्री सेंटीग्रेड होने पर इंजन छः नोच लिमिट पर आ जाता है। यानी कि ये जो मैसेज देख रहे हैं hot engine limit in six notch, ये मैसेज आपको डिस्प्ले पर मिल जाता है। और ये मैसेज मिलने के बाद आपने नोच तो आठ लगा रखा है, लेकिन जो पावर मिलेगा वो पावर मिलेगा आपको छः नोच की बराबर। अभी मैसेज डिस्प्ले पर है, टेम्परेचर आपका 96 हो गया है। अगर टेम्परेचर कम नहीं हुआ, टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है और बढ़कर 96 डिग्री से 101 डिग्री सेंटीग्रेड होने पर यहाँ पर भी जो मैदा का लोको है ये 101 सेंटीग्रेड डिग्री पर पाँच मिनट तक कार्य करता रहेगा। पाँच मिनट 101 डिग्री पर होने पर फिर एक्साइटेशन कट ऑफ हो जाता है और इंजन आइडल पर आ जाता है। यानी कि मैदा के लोकों में hot engine limit in six notch का मैसेज मिलेगा 96 डिग्री पर और 101 डिग्री तक, 96 से लेकर 101 डिग्री तक और 101 डिग्री पर भी पाँच मिनट तक ये लोको काम करेगा। यानी कि 101 डिग्री पर पाँच मिनट चलने तक छह नोच की पावर आपको देता रहेगा, फिर उसके बाद इंजन आइडल आ जाएगा।
अगर आपके पास एम दो हज़ार लोको है तो उसमें जो तापमान रहेगा वो इस तरह से रहेगा। एम डी लोको में पानी का तापमान 97 डिग्री सेंटीग्रेड होने पर इंजन छः नोच लिमिट पर आके ये मैसेज दे देता है, hot engine limit in six notch का। अभी 97 से लेके 105 डिग्री सेंटीग्रेड तक आपको छः नोच की पावर मिलेगी और जैसे ही 105 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा तापमान हो जाता है तो इंजन आपका यहाँ पर आइडल आ जाता है। तो इस तरह से जो एम दो हज़ार लोको है उसमें 97 डिग्री सेंटीग्रेड होने पर hot engine limit in six notch का मैसेज आपको डिस्प्ले पर मिलेगा। फिर उसके बाद आपको लगातार छः नोच की पावर मिलेगी कितने डिग्री तक, 105 डिग्री तक। और 105 डिग्री सेंटीग्रेड जैसे ही ज़्यादा तापमान होगा इंजन आपका आइडल आ जाएगा। यदि सीमेंस का लोको आप चला रहे हैं, ड्यूल कैब लोको या एस थ्री वर्जन लोको है आपके पास, तो वहाँ पर ये जो hot engine limit in six notch का जो मैसेज मिलेगा वो आपको मिलेगा 100 डिग्री पर। यानी कि सीमेंस के लोको में पानी का तापमान 100 डिग्री सेंटीग्रेड होने पर इंजन छः नोच लिमिट पर आके ये मैसेज दे देता है। और जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जाएगा और 100 से 112 डिग्री तक छः नोच की पावर आपको मिलती रहेगी। आठ नोच आपने लगा रखा है, लेकिन जो पावर मिलेगा वो आपको मिलेगा छः नोच का। 112 डिग्री सेंटीग्रेड के बाद यहाँ पर इंजन आपका दो नोच पर आ जाता है और ये दो नोच की पावर भी आपको फिर 112 के बाद भी देता रहेगा। तो इस तरह से जो मैदा का लोको है, एएमडी का लोको है, सीमेंस का लोको है, उसमें ये था hot engine limit in six notch का मैसेज डिस्प्ले पर कितने डिग्री सेंटीग्रेड तापमान होने पर आता है। अब हॉट इंजन का मैसेज मिल गया, इंजन आइडल आ गया है या hot engine limit in six notch का मैसेज जो मिला हुआ है डिस्प्ले पर, उसमें कार्यवाही क्या करना है। तो यहाँ पर जो ए सी सी थ्री है loco right side accessory room के बाहर, वहाँ जाके आपको देखना है कि मेरे जो रेडिएटर फैन के सर्किट ब्रेकर वन और टू, जिनको M C B one, M C B two बोला गया है, ये ट्रिप तो नहीं हो गए हैं। M C B one, M C B two trip होने का इंडिकेशन भी कैब में लगाया गया है। जैसे ही ये circuit breaker ट्रिप होते हैं तो ट्रिप होते ही कैब में कंट्रोल स्टैंड पर एलईडी प्रकाशित हो जाती है और अलार्म बजने लग जाता है और डिस्प्ले पर भी मैसेज इस तरह से मिल जाता है। ए सी सी थ्री में circuit breaker वन और circuit breaker टू, जिनको एम सी बी वन और एम सी बी टू भी बोला गया है, ये ट्रिप होता है तो ट्रिप इंडिकेशन भी एलईडी लैंप के द्वारा कैब में प्रकाशित हो जाता है। इस तरह से बहुत सारे लोकों में कंट्रोल स्टैंड के ऊपर चार एलईडी लगा रखी है। अगर एक circuit breaker ट्रिप होता है तो दो एलईडी प्रकाशित हो जाती है, दूसरा circuit breaker ट्रिप होता है तो ये दो एलईडी प्रकाशित हो जाती है। कुछ लोगों में इस तरह से ये छोटे वाले इंडिकेशन नहीं लगा के और ये बड़े वाले इंडिकेशन लगा रखे हैं। जो बड़े वाले इंडिकेशन मिलेंगे वो दो ही मिलेंगे। जब एक circuit breaker ट्रिप होगा तो ये वाला इंडिकेशन प्रकाशित हो जाएगा, जब दूसरा वाला circuit breaker ट्रिप होगा तो ये वाला इंडिकेशन प्रकाशित हो जाएगा। साथ में लोकों में अलार्म यानी कि घंटी बजने की आवाज़ भी आएगी, डिस्प्ले पर मैसेज भी मिल जाएगा। अगर ये एलईडी प्रकाशित हो रही है, इसका मतलब जो मेरा ए सी सी थ्री है उसमें लगे रेडिएटर फैन के circuit breaker ट्रिप हो गए हैं। अब उनको रीसेट करने की कार्यवाही आपको करना है। तो ए सी सी थ्री में रेडिएटर फैन के circuit breaker ट्रिप होने पर उनको रीसेट किस तरह से आपको करना है। गाड़ी संचालन के दौरान आप गाड़ी को पहले सुरक्षित स्थान पर खड़ा करें। सुरक्षित स्थान पर खड़ा करने के बाद सहायक लोको पायलट को आपको भेजना है। सहायक लोको पायलट ए सी सी थ्री के पास जाएगा और ए सी सी थ्री के पास जाके पैनल खोलेगा। पैनल खोलने पर circuit breaker वन टू जो भी ट्रिप मिलता है तो circuit breaker जब भी ट्रिप होगा बीच में आ जाएगा। उसे रीसेट करने के लिए सहायक लोको पायलट या आप जाते हैं तो circuit breaker को ट्रिप से पहले आपको ऑफ करना है और फिर ऑफ करने के बाद ही circuit breaker को ऑन करना है। तो इस तरह से जब circuit breaker ट्रिप हो जाएगा तो ये बीच में आ जाता है।
अब circuit breaker बीच में आ गया तो सबसे पहले इनको क्या करना है, आपको ट्रिप से ऑफ पर करना है। ऑफ करने के बाद ऑफ से इसको ले जाना है आपको ऑन पोजीशन पे। तो इस तरह से जो circuit breaker है इनको आपको ट्रिप से रीसेट करना है। अब circuit breaker आपने रीसेट कर दिया है। Circuit breaker reset करने के बाद आपको रेडिएटर फैन चल जाते हैं तो आगे आपको काम करना है। ए सी सी थ्री के अंदर रेडिएटर फैन के दो circuit breaker लगे हुए हैं। ये जो सामने देख रहे हैं ये दो circuit breaker लगे हुए हैं और यहाँ पर रेडिएटर फैन के छह कॉन्टेक्टर भी आपको लगे हुए मिलेंगे, जिनमें से दो तो आपको स्लो के कॉन्टेक्टर मिलेंगे और चार आपको मिलेंगे फास्ट के कॉन्टेक्टर। तो यहाँ पर हॉट इंजन का मैसेज आपको मिल रहा है, circuit breaker आपके ट्रिप नहीं हुए हैं, किसी दूसरे कारण से यदि रेडिएटर फैन नहीं चल रहा है तो यहाँ पर इन कॉन्टेक्टर की आपको जांच करना है कि कौन सा कॉन्टेक्टर पिकअप है, कौन सा कॉन्टेक्टर ड्रॉप है। यदि कॉन्टेक्टर की नॉब, ये जो नॉब देख रहे हैं, ये नॉब यदि बाहर है तो इसका मतलब कॉन्टेक्टर ड्रॉप है। अगर कॉन्टेक्टर की नॉब अंदर की ओर दबी हुई है, इसका मतलब जो कॉन्टेक्टर है वो मेरा पिकअप है। इसी ए सी सी थ्री के अंदर आपको यहाँ पर एक मिलेगा एम आर पी टी का सेंसर। जो ए सी सी थ्री है loco right side accessory room के बाहर, यहाँ पर इस तरह से आपको एक एम आर पी टी का सेंसर मिलता है। और यहाँ पर ये जो देख रहे हैं नीचे की साइड पर, यहाँ पर लॉन्ग हुड साइड के हेडलाइट के कनेक्टर भी आपको मिलते हैं, आठ सौ तेईस सी और आठ सौ तेईस डी। तो यहाँ पर लॉन्ग हुड साइड की यदि हेडलाइट नहीं जलती है तो उसके कनेक्टर भी यहीं लगाए गए हैं। इनमें आपको जब देखेंगे तो आठ सौ तेईस सी और आठ सौ तेईस डी कनेक्टर मिल जाएंगे। जो एम आर पी टी का सेंसर है इस तरह से आपको दिखेगा यहाँ पर ए सी सी थ्री के अंदर। तो एम आर पी टी का सेंसर ए सी सी थ्री के अंदर लगा होता है और एम आर पी टी का कोक ए सी सी थ्री के पीछे कंप्रेसर रूम में लगा होता है। डाटा मीटर में कूलिंग सिस्टम में रेडिएटर फैन चलने की ऑन ऑफ की जांच करें। तो जो कूलिंग सिस्टम है गाड़ी संचालन के दौरान गर्मी के मौसम में आपको सेलेक्ट करके रखना है। यहाँ पर कौन सा फैन मेरा चल रहा है, कौन सा फैन मेरा नहीं चल रहा है, पानी का टेम्परेचर यहाँ पर कितना आ रहा है, E T P one, E T P two का टेम्परेचर यहाँ पर कितना दिखा रहा है, कौन सा फैन मेरा हाफ स्पीड पे चल रहा है, कौन सा फैन फुल स्पीड पर चल रहा है, ये सारी बातें आप कूलिंग सिस्टम में देखकर पता कर सकते हैं। गाड़ी संचालन के दौरान इंजन टेम्परेचर फीडबैक फेलियर का मैसेज डिस्प्ले पर यदि मिलता है, इसका मतलब एक जो टेम्परेचर सेंसर है वो ख़राब हो चुका है। इस खराबी आने पर इंजन आपका आइडल पर नहीं आता है। इस तरह से जो एम दो हज़ार लोको है उसमें यदि टेम्परेचर सेंसर एक ख़राब हो जाता है तो उसका टेम्परेचर यहाँ पर दिखाएगा 161 डिग्री सेंटीग्रेड। जो काम कर रहा है दूसरा सेंसर उसका टेम्परेचर दिखाएगा 76 डिग्री सेंटीग्रेड। ये मैसेज मिलने पर जो वाटर पंप है उसके इनलेट पाइप पर लगे टेम्परेचर सेंसर की आपको जांच करना है। तो इस तरह से एक्सेसरी रूम में जाना है, एक्सेसरी रूम के अंदर लगे वाटर पंप के इनलेट पर लगे सेंसर की जांच करना है। ये सेंसर यदि लूज है या निकल गया है तो इसको आपको वापस लगा देना है। अगर डिस्प्ले पर यह मैसेज मिल रहा है आपको no load engine temperature feedback failure का, अब मैसेज चेंज हो गया है, अब मैसेज मिल रहा है no load engine temperature feedback failure का। पहले जो मैसेज मिला था उसमें नो लोड लिखा हुआ नहीं था, उसमें केवल क्या था, इंजन टेम्परेचर फीडबैक फेलियर। अब जो मैसेज मिल रहा है वो है no load engine temperature feedback failure message display पर होना। तो ये no load engine temperature feedback failure message display पर आता है। इसका मतलब है कि आपके दोनों टेम्परेचर सेंसर जो लगे हुए हैं वो ख़राब हो गए हैं। जब दोनों टेम्परेचर सेंसर ख़राब हो जाएंगे तो इंजन आइडल पर आ जाता है। अब इनकी आपको जांच करना है और दोनों ख़राब होने पर इस तरह से यहाँ पर टेम्परेचर दिखाएगा 161 डिग्री और इधर भी दिखाएगा 161 डिग्री। एक्सेसरी रूम के अंदर वाटर पंप के इनलेट पाइप पर जो सेंसर लगे हुए हैं E T P one, E T P two, इनकी जांच करना है। लूज है तो टाइट कर देना है, निकल गए हैं तो लगा देना है। ए सी सी थ्री में fan contactor fuse wire terminal पर लूज कॉन्टैक्ट या अन्य खराबी की जांच करना है। हॉट इंजन मिल रहा है, रेडिएटर फैन नहीं चल रहा है, तो यहाँ पर ये जो देख रहे हैं वायर कनेक्शन कॉन्टेक्टर के, तो इन कनेक्शनों की आपको जांच करना है कि कोई कनेक्शन लूज तो नहीं हो गया है, या कोई कनेक्शन जल तो नहीं गया है, या कोई कनेक्शन यहाँ से खुल तो नहीं गया है। इन सब की आपको जांच करना होता है। यदि किसी वायर कनेक्शन लूज मिलता है या निकला हुआ मिल रहा है तो उसको पेचकस के द्वारा आपको वापस लगा देना है और जो लूज है उसको टाइट कर देना है। यदि अब भी रेडिएटर फैन नहीं चल रहे हैं और आपके पास लोको है ई एम डी सीमेंस का एस वन वर्जन लोको, तो उसमें डी I O card बदली करें। ए सी सी वन में डी I O card एक को आपको तीन से बदली करना है। इस तरह से ये तीन कार्ड मिलेंगे, D I O one, two और थ्री। तो इनको आपस में बदली करके देखें। यदि आपने चेंज किया और रेडिएटर फैन चल गया तो आप आगे कार्य करें। डी I O card कैसे चेंज करते हैं इसका अलग से वीडियो मैंने बना रखा है, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसमें मैंने दिखा रखा है कि डी I O card कैसे चेंज करते हैं और कब कब चेंज करते हैं। यदि फैन स्लो स्पीड में ही चल रहे हैं तो पी सी आर सेड को नोट करा देना है, वो आपको परमिशन देते हैं, तो लोड और रोड को ध्यान में रखते हुए आपको कार्य करना है। यदि फैन आपका स्लो में भी नहीं चल रहा है और फास्ट में भी नहीं चल रहा है तो पीसीआर सेड से बात करके रेडिएटर फैन का आपको सेल्फ टेस्ट करना है। सेल्फ टेस्ट करने के बाद यदि आपका फैन चल जाता है, सेल्फ टेस्ट आपका सक्सेसफुल हो जाता है तो आपको नॉर्मल कार्य आगे करना है। यदि फिर भी रेडिएटर फैन नहीं चलता है तो पीसीआर सेट से संपर्क करें, जो भी वो निर्देश देते हैं उन निर्देशों का आपको पालन करना है। नोट, लोको पायलट सहायक लोको पायलट सेंटर जहाँ पर भी ओईची का खंड है, लोकोमोटिव की छत पर नहीं चढ़े। तो इस तरह से जो जीएम लोको था उसमें रेडिएटर फैन नहीं चलने पर आपको क्या कार्यवाही करना है और किस तरह से वो इंजन यहाँ पर आता है तो उसमें आपको क्या कार्यवाही करना है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें। सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।